नवस्कार मैं हूँ सुनी गोविल मगज संबाद में आपका स्वागत अच्छा सुना सब्सक्राइब करते होतना घेंटी बढ़ादे आपके अभी अभी सासा राम से बड़ी खबर आ रही है कि परिवर्तनकारी प्रारमिक सिचक संचे फर्देश अद्यच बंसी दरबर्जवासी ने कहा कि काफी संख्या में सिचक मौजूद हुए अब खबर विस्तार से परिवर्तनकारी प्रारमिक सिचक संच के बैनर तले आज रवी वार को वस्त जीला इकाई रोतास अंतरगत सासा राम के ओजा टाउन हॉल में सिचक समेलन का आयोजन किया गया सिचक समेलन में उपस्तित नियोजी सिचको को संबोधित करते हुए परिवर्तनकारी प्रारमिक सिचक संच के परदेश अद्यच बंसी दरबर्जवासी ने कहा कि कि जब तक नियोजी सिचकों को सरकार समान कम समान बेतन नहीं दे देती साथ नहीं समाज सिच्छा परणाली लागू नहीं करती तब तक गुनवता पुन सिच्छा एवं समाज का समुचित भी कास संभव नहीं होगा पिहार सरकार सिचको को चपरासी से भी कम बेतन देकर उनके आत्मबल को तोड़ रही है जब तक सिचको को उनके समान एवं अधिकार परात नहीं होता है सरकार से हमारी लड़ाई जारी रहेगी वहीं परदेश महासचीव अनंद मिसरा ने कहा कि जब तक नियोजी सिचको को समान कम समान बेतन नहीं मिल जाता है तब तक संहर्थ जारी रहेगा हम समान कम समान बेतन लेकर रहेंगे कार्ज करम में काफी संख्या में नियोजी सिचक मौजुद थे सिच्छक समेलन में नियोजी सिचकों को संबोधित करते हुए औरंगावा जिलादयच विजय कुमार सी भोजपुर महासची रजनी कांस्ती ने कहा कि हाई कोट में पिहार के नियोजी सिचकों के अतियासिक जीत हुई थी इसमें सरकार ने इनकार करते हुए सुप्रीम कोट में सिचकों के खिलाप एस एलपी दायर कर दी जो कि उनकी यहार का एक परतिक कचिन है नियोजी सिचक अपने कार्ज के प्रतिन इश्ठावान है इसे जानने के लिए किसी भी माप ननकी आओ सकता बर्तमान प्रिवेश में जिल आडियाच रभी कुमार्सी ने किया एवं मन्त का संचालन जिला महासचीद वाहिद अनवर ने किया मुक अतित्थी परदेश अध्यच बंसी दर बर्जवासी एवं परदेश महासचीव आनन्द मिस्रा ने संजू दिप परजोलित कर किया शम्मेलन में उपस्थित वबिभीन जीलों से यायए परतिन्दीदी ने परमुकता सपनी बातों को रखा जिसमें जिलाद्यच बिजय कुमार सी और अंगाबाद महा सचीवनील कुमार सी भोचपूर कोसा जेस सतेंदर कुमार उपाद देच राज कुमार पुसपेंदर सी ब बस इतना ही अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्य वाग।